Tile adhesive सीरीज के पिछले पॉडकास्ट में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे डिस्कशन में आया था। Tile adhesive का टेक्निकल क्लासिफिकेशन क्या है? आज के इस पॉडकास्ट में मैं आपको बताऊंगा tile adhesive से जुड़े हुए कुछ सीक्रेट्स और उनका क्लासिफिकेशन। और आज आप वो जान जाएंगे जो tile adhesive लेते समय नहीं पता होता लोगों को, और वो सिर्फ डीलर या ब्रांड के भरोसे पर ही डिसीजन मेकिंग करते हैं। नमस्ते and welcome to On the Floor. मैं हूं Dinesh Vyas और हाजिर हूं tile adhesive के बारे में एक इंपॉर्टेंट पॉडकास्ट लेकर, जिसका टॉपिक है types of tile adhesives in the market. हम कैसे पता करें कि हम हाई क्वालिटी का tile adhesive खरीद रहे हैं। आज इंडियन मार्केट में लगभग सभी इंटरनेशनल tile adhesive ब्रांड्स मौजूद हैं, उनके कई कई वेरिएंट्स बाजार में हैं। इतना ही नहीं, कुछ और लोग जो tile adhesive कन्वेंशनली नहीं बनाते थे वो भी आ गए हैं, जैसे अल्ट्राटेक जो सीमेंट बनाते हैं या एशियन पेंट जिनका मेन बिजनेस पेंट्स है। बहुत सारे अनऑर्गेनाइज्ड प्लेयर्स भी इसमें आ चुके हैं। इस बात के देखिए दो इम्प्लीकेशंस हैं। पहला तो ये कि अब लोग सीमेंट की अपेक्षा tile adhesive से टाइल लगाना चाहते हैं, ये एक अच्छी बात है। और दूसरा ये कि जब इतना केओस हो रहा है, इतनी भीड़ हो रही है और इन्फॉर्मेशन है नहीं, तो हाई क्वालिटी tile adhesive कौन सा है, सही tile adhesive कौन सा है, किसका लें, क्या लें, क्या हायर प्राइस वाला लें या लोअर प्राइस वाला लें, ये डिसाइड करना काफ़ी चैलेंजिंग है, काफ़ी डिफिकल्ट है। अब सिर्फ टाइल का केमिकल कह देने से काम नहीं चलेगा। तो चलिए हम जानते हैं tile adhesives के कुछ सीक्रेट्स और उनका क्लासिफिकेशन। अगर आप पहली बार इस चैनल में आए हैं या अभी तक नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि OTF पर मिलेगा आपको इंटीरियर्स एंड building materials की सही और sufficient information without any brand promotion या किसी कंपनी की मार्केटिंग। तो चलिए हम शुरू करते हैं tile adhesive के उन पहलुओं के ऊपर डिस्कशन जिनकी जानकारी या तो आपको नहीं मिलती या आधी अधूरी होने के कारण सॉल्यूशन की जगह कंफ्यूजन होता है। Tile adhesive बनाने वाली ब्रांड्स मार्केट में कई वर्जन्स बेचती हैं। उन पर लिखा होता है कि ये ceramic के लिए है, ये पोर्सलिन के लिए है, लेकिन दो बातें नहीं पता चलती किसी कंस्ट्रक्शन प्रोफेशनल या उस इंडिविजुअल कस्टमर्स को जो इन्फॉर्म डिसीजन लेना चाहता है। पहली ये कि किस आधार पर कंपनी ये कह रही है कि ये पर्टिकुलर वैरायटी, ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए सबसे बढ़िया है। और दूसरा ये कि क्या इंग्रेडिएंट्स किस क्वालिटी के, कितनी क्वांटिटी में वो इसमें डाल रहे हैं, जिससे ये डिसाइड हो कि कौन सा adhesive ज़्यादा सटीक है। मैंने पिछले पॉडकास्ट में भी ये कहा था कि कोई भी कंपनी इंग्रेडिएंट्स डिक्लेयर नहीं कर रही है। अब ये कितना सही है या गलत है ये मैं आपके विवेक पर छोड़ता हूँ। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं tile adhesive को। जहाँ तक क्लासिफिकेशन की बात है तो देखिए दो इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड्स हैं उन्होंने tile adhesive के बारे में डेफिनेशंस दी हैं। एक है यूरोपियन नॉर्म EN 12004 और दूसरा है इंटरनेशनल ISO का जो क्लासिफिकेशन है वो है ISO 13007। भारत में स्टैंडर्ड्स बनाने का काम ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स करता है, तो उसका स्टैंडर्ड tile adhesive के बारे में है IS 1477। इन सभी स्टैंडर्ड्स के लेटेस्ट एडिशन को ही रिफर किया जाना चाहिए।
अब अगर हम इन सारे स्टैंडर्ड्स को बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे तो घंटों का हो जाएगा पॉडकास्ट। मैं आपको बहुत सरल भाषा में जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं आपको पता होना चाहिए स्टैंडर्ड्स और क्वालिटी के बारे में, उनको शॉर्ट में डिस्कस करूंगा और ये आपके लिए सफिशिएंट होगा, चाहे आप आर्किटेक्ट हो, इंटीरियर डिज़ाइनर हो, कोई और कंस्ट्रक्शन प्रोफेशनल हो या फिर एक इंडिविजुअल हाउस बिल्डर हो जिसको ये सब जानने में इंटरेस्ट है और वो सीरियस भी है। तो देखिए, tile adhesive मेनली तीन तरह के होते हैं, three types of tile adhesive. पहला होता है सी टाइप, ये होते हैं cementitious tile grout, basically powder के फॉर्म में आते हैं, सबसे ज़्यादा एक्चुअली यही चलते हैं। इसमें होता है सीमेंट, सैंड, कुछ एडिटिव्स, और इसको जब पानी में मिलाते हैं तो एक स्मूथ पेस्ट बनता है और यही पेस्ट टाइल के पीछे और सबस्ट्रेट के ऊपर लगा के टाइल को इंस्टॉल कर दिया जाता है, सेट कर दिया जाता है, चिपका दिया जाता है। दूसरी तरह का tile adhesive होता है डी टाइप, डी यानी कि डिस्पर्जन टाइप, इसे मास्टिक्स भी कहते हैं। ये single component ready to use paste के फॉर्म में ही आते हैं और स्पेशल एप्लीकेशन में यूज होते हैं, खासकर वॉल एप्लीकेशन के लिए। और तीसरा tile adhesive है आर टाइप, यानी कि रिएक्शन रेजिन। ये बेसिकली एपॉक्सी बेस्ड होते हैं, बहुत स्पेशल कंडीशन में अप्लाई होते हैं और केमिकल रिएक्शन से बॉन्ड बनाते हैं। इन जनरल जो आपको सिरेमिक या पोर्सलिन टाइल वॉल या फ्लोर में लगाने हैं उसके लिए सी टाइप tile adhesive ही यूज होते हैं। तो हम उनके बारे में अपना डिस्कशन पूरा करेंगे। क्या होते हैं सी टाइप tile adhesive? जैसा मैंने कहा ये सीमेंटिशियस टाइल ग्राउट होते हैं। इसमें होता है सीमेंट, क्वार्ट्ज सैंड, इसके बाद वाटर रिटेंशन के लिए एक एलिमेंट और पॉलीमर्स। तो क्या सारे सीमेंटिशियस टाइल ग्राउट एक ही होते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। तो फिर डिफरेंस कहाँ है? ये डिफरेंस जानने के लिए हम थोड़ा और डीप में जाते हैं। हम देखते हैं कि tile adhesive में क्या-क्या क्वालिटीज होना चाहिए, रिक्वायरमेंट्स क्या-क्या है, क्या-क्या प्रॉपर्टीज होना चाहिए एक अच्छी क्वालिटी के tile adhesive में। तो देखिए, tile adhesive में पांच या छह मेन रिक्वायरमेंट्स होते हैं। पहला तो है हाई एडिशन, यानी कि चिपकाने की उसकी क्षमता, एडिशन स्ट्रेंथ ज़्यादा होना चाहिए। दूसरा है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी, जिसको डिफॉर्मेबिलिटी भी कहते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी और डिफॉर्मेबिलिटी के लिए एक मिनट का डिस्कशन करते हैं। हमने पिछले कई पॉडकास्ट में कहा था कि बिल्डिंग में जब हम फ्लोरिंग कर रहे हैं तो बिल्डिंग में कुछ स्ट्रक्चरल मूवमेंट है और टाइल में भी एक्सपेंशन हो सकता है। उसको एडजस्ट करने के लिए अगर मान लीजिए जो tile adhesive या जो भी सीमेंट मोर्टार हमने लगाया है, अगर वो ज़रा भी फ्लेक्सिबल नहीं होगा, ज़रा भी डिफॉर्मेबल नहीं होगा तो क्या होगा? टाइल या तो उखड़ जाएगा या टूट जाएगा या ऐसे ही पड़ा रहेगा उखड़ा हुआ। तो tile adhesive की बड़ी इंपॉर्टेंट क्वालिटी होती है कि इस तरह के मूवमेंट में, इस तरह के जो भी एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है वो उसमें सक्षम हो। यानी कि पहले दो रिक्वायरमेंट है एडिशन स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी या डिफॉर्मेबिलिटी। तीसरा है लॉन्गर पॉट लाइफ। आपने जो बनाया पेस्ट वो कम से कम आधे घंटे या कुछ देर तो होना चाहिए, ऐसा नहीं कि हर दो टाइल के बाद आपको बनाना पड़ रहा है। उसको कहते हैं पॉट लाइफ।
चौथी इंपॉर्टेंट बात देखी जाती है tile adhesive में, ओपन टाइम और एडजस्टमेंट टाइम। मतलब ये है कि आपने मान लीजिए पेस्ट लगाया टाइल के पीछे और वॉल में और आपने टाइल चिपकाया, लेकिन फिर आपको उसका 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 अलाइनमेंट करना है, निकाल के थोड़ा सा इधर शिफ्ट करना है, उधर शिफ्ट करना है, इसके लिए सफिशिएंट टाइम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि इधर लगाया उधर से फटाक से वो सेट हो गया। इसलिए ओपन टाइम और एडजस्टमेंट टाइम का इंपॉर्टेंस है। पांचवी प्रॉपर्टी tile adhesive में होती है स्लिप रेजिस्टेंस। कंफ्यूज मत होइएगा, ये वो स्लिप नहीं है कि टाइल के ऊपर हम स्लिप कर गए, नहीं। इसको आसान भाषा में आपको समझाता हूँ। मान लीजिए कि ये वॉल है और ये आपका एक हैवी टाइल है, वॉल में आपको लगाना है। स्लिप का मतलब ये है कि कहीं ये टाइल आपने एडहेसिव लगाया, टाइल यहाँ पे चिपकाया और मालूम पड़ा थोड़ी देर में वो स्लिप कर गया। इसको कहते हैं एडहेसिव में स्लिप। ये चलने वाला स्लिप नहीं है। तो हायर स्लिप रेजिस्टेंस कहाँ ज़रूरी होगा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। वॉल में अगर अप्लाई करना है हमको, टाइल हमारा बड़ा है, हैवी है, तो स्लिप रेजिस्टेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगला रिक्वायरमेंट होता है कि tile adhesive की शेल्फ लाइफ ज़्यादा होना चाहिए। शेल्फ लाइफ यानी कि एक्सपायरी डेट। इसके अलावा सीमेंटेशियस टाइल ग्राउट में एक इंपॉर्टेंट बात होती है कि उसमें वाटर रिटेंशन एलिमेंट होना चाहिए और वो लगभग सभी में होता भी है। अब आप बड़े ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अब मैं आपको बताऊंगा चार या पांच कोड वर्ड, कोड्स आप कह लीजिए, जिनसे पता चलता है कि अभी जिन क्वालिटीज़ की हमने बात की, जिन रिक्वायरमेंट्स की हमने बात की, वो जो आप tile adhesive ले रहे हैं उसमें है या नहीं। सभी अच्छी brand, good brands, reputed brands generally ये कोड्स अपने प्रोडक्ट में देती हैं। जस्ट टू रिमाइंड यू, हम बात कर रहे हैं सीमेंटेशियस ग्राउट की। सीमेंटेशियस ग्राउट में दो क्वालिटीज होती हैं, C1 और C2। C1 यानी कि नॉर्मल परफॉर्मेंस एंड C2 यानी कि इम्प्रोवाइज परफॉर्मेंस। C2 में मेनली एडिशन स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी और फ्लेक्सिबिलिटी या डिफॉर्मेबिलिटी भी ज़्यादा होगी। अब आते हैं चार या पांच और इंपॉर्टेंट कोड। पहला है ई। अगर आपके tile adhesive में ई लिखा हुआ है तो उसका मतलब है एक्सटेंडेड ओपन टाइम। हमने इसके बारे में बात की थी। एस का मतलब होता है फ्लेक्सिबिलिटी या डिफॉर्मेबिलिटी। अगर आपका tile adhesive S2 है, उसका मतलब यह है कि उसकी जो डिफॉर्मेबिलिटी है वो S1 की अपेक्षा ज़्यादा है। नेक्स्ट कोड वर्ड है टी। टी यानी कि स्लिप, जो हमने बात किया था कि टाइल लगाने के बाद वो अपनी जगह से नीचे ना जाए। फिर आता है F। F means fast setting. कुछ परिस्थितियों में ज़रूरी होता है कि tile adhesive जैसी हम लगाएं कम से कम समय में ये पूरी स्ट्रेंथ गेन कर ले, तो वहाँ फास्ट सेटिंग का इंपॉर्टेंस है। तो हमने अभी जाना C one, C two, E, S, T and F के बारे में। तो आपको वॉल या फ्लोर में अपने टाइल लगाने के लिए चाहिए सी वन या सी टू टाइप का tile adhesive. अगर आपके tile adhesive में लिखा है सी वन ई टी तो इसका मतलब है कि आपका tile adhesive सी यानी कि सीमेंटेशियस टाइप का है, इसमें एक्सटेंडेड ओपन टाइम है और बेटर स्लिप रेजिस्टेंस भी है। अगर उसमें लिखा है सी टू एफ तो मतलब ये cementitious tile adhesive improvised performance का है और इसका सेटिंग टाइम फास्ट है। एक और बात, मैंने वाटर रिटेंशन एलिमेंट की बात की थी जो सभी सीमेंटेशियस टाइल ग्राउट में होता है और ये काफ़ी ज़रूरी होता है क्योंकि देखिए सीमेंट है, क्यूरिंग के लिए अब आप कोई पानी तो डाल नहीं पाएंगे, तो जो वाटर रिटेंशन एलिमेंट का काम होता है वो यही होता है कि उस पेस्ट का जो वाटर है वो अपने आप में रिटेन कर लेता है और जैसे जैसे tile adhesive को ज़रूरत पड़ती है, उसमें जो सीमेंट कंपोनेंट है उसको ज़रूरत पड़ती है पानी की, वो रिलीज़ करता रहता है। और इसी वाटर रिटेनिंग कंपाउंड के कारण ही जो tile adhesive इतना स्मूथ दिखता है ना उसका पेस्ट, वो इसकी वजह से ही है। एक और राज की बात, देखिए tile adhesive में जो दो सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं वो है एडहेशन की स्ट्रेंथ, उसका चिपकाने की क्षमता और उसकी फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि डिफॉर्मेबिलिटी। इसके अलावा उसमें सेल्फ क्यूरिंग के लिए वाटर रिटेनिंग कंपाउंड। मैंने कुछ केसेस में ऐसा भी पाया है कि चीप tile adhesive जो भी सप्लायर ने सप्लाई किए एक दो केसेस में, उसमें देखने में पेस्ट तो वैसा ही था लेकिन परफॉर्मेंस बहुत लो क्वालिटी की। और उसका कारण जो मुझे लगता है वो यही है कि देखिए उसमें सीमेंट, सैंड और वाटर रिटेनिंग कंपाउंड तो डाल दिया, लेकिन जो मेन एलिमेंट है बाकी के, खासकर पॉलीमर, या तो वो नहीं डाला या तो बहुत कम डाला है और इसका अंदाज़ा लगा पाना बहुत मुश्किल है। और जैसा कि मैंने बताया कि कोई भी ब्रांड दुनिया में इंग्रेडिएंट की बात ही नहीं कर रही है। मेरे ख्याल से जितना डिस्कशन हमने किया और जो भी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंची, ये सफिशिएंट है आपके tile adhesive से रिलेटेड डिसीजन लेने के लिए। इसके अलावा अगर आपका कुछ सवाल है तो कमेंट्स हैं, आप हमें भेज दें। और जैसा कि मैंने पिछली बार बताया था, वीक में कम से कम एक बार जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं मुझ तक, उस पर भी बेस करके एक पॉडकास्ट हम कर रहे हैं। तो आप अपना सवाल अपना नाम और लोकेशन के साथ मुझे भेज दें और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आने वाले पॉडकास्ट में उसको मैं शामिल करूं, एड्रेस करूं, अगर उसका जवाब ऑलरेडी किसी पॉडकास्ट में नहीं है तो। इंटीरियर्स और building materials के बारे में सही और सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन देने के इस इनिशिएटिव में आप मेरा सपोर्ट कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पॉडकास्ट अपने नेटवर्क में शेयर करें, खासकर उन लोगों से जो कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में हैं। Architects, interior designers, civil engineers, contractors अगर हैं आपके नेटवर्क में तो उन तक भेजें। और आपके सहयोग के लिए thank you very much. Please do not forget to subscribe the channel and sharing the podcast. Thank you very much. See you in the next podcast. नमस्ते।